सीतहि सासु असीस सिखै दीन्ह अनेक प्रकार। चली नाय पद पदम सिर अति हित बारहि बार। लखन श्री रामचंद्र की जय। सीता जी को सास ने अनेकों प्रकार से आशीर्वाद और शिक्षाएँ दी और वे सीता जी बड़े ही प्रेम से बार बार चरण कमलों में सिर नवाकर चले। समाचार जब लक्ष्मण पाए, व्याकुल बिलख बदन उठ धाये। कंप पुलक तन नयन सनीरा, रहे गहे चरण अति प्रेम अधीरा। जब लक्ष्मण जी ने समाचार पाए तब वे व्याकुल होकर उदास मुँह उठ दौड़े। शरीर कांप रहा है, रोमांच हो रहा है, नेत्र आंसुओं से भरे हैं। प्रेम से अत्यंत अधीर होकर उन्होंने श्री रामचंद्र जी के चरण पकड़ लिए। कहि न सकत कछु चितवत ठाड़े, मीन दीन जन जल ते काढ़े। सोच हृदय विधि का होनिहारा, सब सुख सुकृत सिरान हमारा। वे कुछ कह नहीं सकते, खड़े खड़े देख रहे हैं, मानो जल से निकाले जाने पर मछली दीन हो रही हो। हृदय में यह सोच है कि हे विधाता, क्या होने वाला है, क्या हमारा सब सुख और पुण्य पूरा हो गया है। मो कहूँ काह कहब रघुनाथा, रखहि भवन किले हहि साथा। राम बिलोक बंधु कर जोरे, देह गेह सब सन तृण तोरे। मुझको श्री रघुनाथ जी मुझको श्री रघुनाथ जी क्या कहेंगे, घर पर रखेंगे या साथ ले चलेंगे। श्री रामचंद्र जी ने भाई लक्ष्मण को हाथ जोड़े और शरीर तथा घर सभी से नाता तोड़े हुए खड़ा देखा। बोले बचन राम नय नागर, शील स्नेह सरल सुख सागर। तात प्रेम बस जन कदराहू, समुझ हृदय परिणाम उछाहू। तब नीतिमें निपुण और शील स्नेह सरलता और सुखके समुद्र श्री रामचंद्र जी वचन बोले, हे तात, परिणाम में होने वाले आनंद को हृदय में समझकर तुम प्रेम बस अधीर मत हो।
मातु पिता गुरु स्वामि सिख सिर धरि करहिं सुभाय। लहेउ लाभ तिन्ह जनम करे नतरु जनम जग जाय। लखन श्री रामचंद्र की जय। जो लोग माता पिता गुरु और स्वामीकी शिक्षाको स्वाभाविक ही सिर चढ़ाकर उसका पालन करते हैं, उन्होंने ही जन्म लेनेका लाभ पाया है, नहीं तो जगतमें जन्म व्यर्थ ही है। श्री राम। अस जिय जानि सुनहु सिख भाई, करहु मातु पितु पद सेवकाई। भवन भरत रिपुसूदन नाहीं, राउ वृद्ध मम दुख मन माही। हे भाई, हृदयमें ऐसा जानकर मेरी सीख सुनो और माता पिताके चरणोंकी सेवा करो। भरत और शत्रुघ्न घर पर नहीं हैं, महाराज वृद्ध हैं और उनके मनमें मेरा दुख है। मैं बन जाऊँ तुम्हि लय साथा, होय सबहि विधि अवध अनाथा। गुरु पितु मातु प्रजा परिवारू, सब कहूँ परय दुसह दुख भारू। इस अवस्था में तुमको साथ लेकर बन जाऊँ तो अयोध्या सभी प्रकार से अनाथ हो जाएगी। गुरु, पिता, माता, प्रजा और परिवार सभी पर दुख का दुसह भार आ पड़ेगा। रहा हो करहो सब कर परितोषु, न तरु तात हई हई बड़ दोषु। जासु राज प्रिय प्रजा दुखारी, सो नृप अवस नरक अधिकारी। अतः तुम यहीं रहो और सबका संतोष करते रहो, नहीं तो हे तात बड़ा दोष होगा। जिसके राज्य में प्रजा दुखी रहती है वह राजा अवश्य ही नरक का अधिकारी होता है। रहा हो तात अस नीत बिचारी, सुनत लखन भय व्याकुल भारी। सियरे बचन सूख गए कैसे, परसत तुहन ताम रसु जैसे। हे तात, ऐसी नीत विचार कर तुम घर पर रह जाओ। यह सुनते ही लक्ष्मणजी बहुत ही व्याकुल हो गए। इन शीतल वचनों से वे कैसे सूख गए, जैसे पाले के स्पर्श से कमल सूख जाता है। उतरु नयावत प्रेम बस गहे चरण बकुलाय। नाथ दासु मैं स्वामी तुम तजहु न काहे बसाए। लखन श्री रामचंद्र की जय। प्रेम बस लक्ष्मणजी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। उन्होंने व्याकुल होकर श्री रामचंद्र जी के चरण पकड़ लिए और कहा, हे नाथ, मैं दास हूँ, आप स्वामी हैं, अतः आप मुझे छोड़ ही दें तो मेरा क्या बस है।
दीन मोहि सखनी के गुसाई, लागी अगम अपनी कदराई। नर बर धीर धर्म धुर धारी, निगम नीत कहूँ ते अधिकारी। हे स्वामी, आपने मुझे सीख तो बड़ी अच्छी दी है, पर मुझे अपनी कायरता से वह मेरे लिए अगम लगी। शास्त्र और नीति के तो वे ही श्रेष्ठ पुरुष अधिकारी हैं जो धीर हैं और धर्म की धुरी को धारण करने वाले हैं। मैं शिशु प्रभु स्नेह प्रतिपाला, मंदरु मेरु किले मराला। गुरु पितु मातु न जानऊ काहू, कहूँ स्वभाव नाथ पतियाहू। मैं तो प्रभु आपके स्नेह में पला हुआ छोटा बच्चा हूँ। कहीं हंस भी मंदराचल या सुमेरु पर्वत को उठा सकते हैं। हे नाथ, स्वभाव से ही कहता हूँ, आप विश्वास करें, मैं आपको छोड़कर गुरु माता पिता किसी को भी नहीं जानता। जह लगी जगत सनेह सगाई, प्रीत प्रतीत निगमन जुगाई। मोरे सब एक तुम स्वामी, दीन बंधु और अंतर जामी। जगत में जहाँ तक स्नेह का संबंध, प्रेम और विश्वास है, जिनको स्वयं वेद ने गाया है, हे स्वामी, हे दीन बंधु, हे सबके हृदय के अंदर की जानने वाले, मेरे तो सब कुछ केवल आप ही हो। धर्म नीत उपदेश ताहि, कीरति भूत सुगति प्रिय जाहि। मन क्रम बचन चरण रति होई, कृपा सिंधु परिहरै की सोई। धर्म और नीति का उपदेश तो उसको करना चाहिए जैसे कीर्ति विभूति या सदगति प्यारी हो, किंतु जो मन वचन और कर्म से चरणों में ही प्रेम रखता हो, हे कृपा सिंधु, क्या वह भी त्यागने के योग्य है? करुणा सिंधु सुबंधु के सुन मृदु बचन बिनी समुझाए और लाए प्रभु जानि स्नेह सभीत। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय।